हे गाईस आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों को में ये बताने वाला हों कि बैंक एबडी क्या होता है और इसके क्या फायदे होते हैं और इसको आप लोगों को अकाउंट कैसे ओपिन करवाना होता है दोस्तों अगर आप लोग भी जाना चाते हैं बैंक एबडी के वा तो ये वीडियो शुरू से लेकर लास कुरा देख लीजे ये वीडियो देखने के बाद आप लोगो कोई और वीडियो देखने की जोरत नहीं पड़ेगे क्योंकि Bank ABD के बारे में इसे लेकि जहट तक आप लोगों को जानकारी इसी वीडियो में मिल जाएगे तो चली मैं आप लोग को ज़ता टाइम वेस्ट न करते हैं फटरवर्ट से आप लोग को बता देता हूँ कि बैंक एपडी क्या होता है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम चलीजिए मेरा नाम है स्वानु कुस्वा और आप सभी लोगों का अमारी इस चैनल में फिर से बहुत वस्वागा तो चलिए शुरू करते आज की वीडियो दोस्तों बैंक एपडी का मतलब है फिक्स डिपॉजिट ठीक है जो उसको पैसे को आप लोग बैंक में जमा करके उसकी एपडी करवा लेंगे तो उसकी एक समय तित सेलेक्ट लिया जाता है कि इस तित में आप लोग को जो पैसा है वो मेर्चुर होने के बाद उसको निकालना है ठीक है तो यह चीज होती है तो अब मैं आप लोग को बताता ह है 6% 7% का एक साल के लिए तो वही रेट आप लोगों को मिलेगा एक सलवत चाहे मरक मार्गेट में उताव चड़ाओ या पैसे की बैलू कम जादा हो या कोई भी चेज के बैलू कम जादा हो लेकिन आपको जो पैसा है वो उसी रेट में मिलेगा तो अभी क्या है कि बहुत सा मार्गेट का उतार चड़ा होता रहता है तो उसमें जो पैसा है कहीं कम मिलता है कहीं जादा मिलता है कभी कभी क्या होता है कि पैसे को लगा देते तो लोगों को जो पैसा ज्यादा मिल जाता है और मार्गेट जैसे भी बड़ोतरी होती है अगर उसमें मार्गेट में घट तो भी आपको interest बताया गया है, उसी interest में आप लोग को refund मिलेगा, उसमें कोई भी घटोतरी वडोतरी आपकी नहीं होगी, तो ये चीज फाइदा होता है, market चाहे गिरे या बड़े, उससे FD को कोई भी फरक नहीं पड़ता है, अब दोस्ते यहां पे आप लोग जो है, बैंक मुझे directly जो है पैसा दे रही है, और interest दे रही है 2%, 3% का, तो इसमें क्या है कि बैंक सिर्फ आपको 2-3% का ही देती है, directly आप लोग saving account को खोल के रखे, पैसे को आप लोग जमा करके रखे होंगे, लेगिन आप लोग उनी पैसे को अगर आपको जरूरत नहीं होती है, तो अ जितने साल का आप लोग FD करवाएंगे, उतना जादा आप लोग को interest यहाँ पर मिल जाता है, अब दोस्तों इसमें अगला फाइदा यह भी है कि अगर आप लोग यहाँ पर अपनी bank FD करवा लेते हैं, तो इसको आप लोग कभी भी तोड़वा सकते हैं, थोड़ा सा नु कर देते हैं, तो यहाँ पर 90% तक आप लोग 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 ले सकते हैं, यहाँ पर लोग आप लोग को तुरंत मिल जाती हैं, और कोई भी डॉकमेंट और KYC की जुरुवत नहीं बढ़ती है, क्योंकि आपने fix deposit करवा के रखा है, तो कोई भी company आपको RM से लोग देगी, और जिस bank में आपने FD करवाई है, वो bank आप लोग को तुरंत से loan provide कर देती है, और कोई भी document और कोई भी KYC आप से नहीं मंगती है, तो यह चीज फायदा होता है, अब चले मैं आप लोग को यह बताता हूँ कि आप लोग को क्या करना है bank FD account open करवाने के लिए, FD account है, bank में ल order card, pen card और dry lessons यह चीज़ होने चाहिए, और कोई भी आपके भारती document है, तो वो आपके पास होने चाहिए, और इसके बाद आपको जो KYC document है, इनको ही बोला जाता है, और यह आप लोग अपने bank में लेके चले जाए, जिस bank में आपको FD करवाना है, और उसके बाद यहाँ प आप लोग फॉलो करके और इसके बाद वो आपको एक form देंगे, form देने के बाद उस form पे आप लोग अपने details वरने होंगे और जिसको nom नी बनाना है, उसको आप लोग नम नी बनाके आप लोग उसको नाम भर दीजिए, और इसके बाद बैंक में उस form को जमा कर दीजिए, यो भी आप लोग के आदर कार, PENT card का फोटो कॉपी है, भो भी लगेगी, आपका फोटो है, भो भी लगेगा, तो ये डॉकुमेंट दे दिजी और साथ में आप लोग की सिंगनीचर और उगेरा होंगे, वो भी आप करके, अपना जो भी फॉम और भार भी भी बंक ये, बैं कितना भी जमा कर सकते हैं FD आप लोग जो है 1 साल, 2 साल, 3 साल 4 साल, 5 साल, 10 साल 15 साल जितना आप लोगों को बनवाना FD उतना आप लोग हरम से बनवा सकते हो आप लोगों को जो अपना FD का interest rate है वो निकालना है कि आपके साल पे एक लाग रुपए जमा कर देते तो एक सालवाद आपको जो है कितना refund मिलेगा बिद आप लोग के ब्याज के और पैसे तो यहाँ पर मैं आप लोग को बता देता हूँ यहाँ पर हर बैंक का जो interest rate है वो थोड़ा सा जो है कम जादा हो सकता है लेकिन SVI जो है अच्छे खासे interest rate दे देता है तो आप लोग का बैंक में SVI में account है तो आप लोग अपना SVI में every account open करवा सकते हैं चली मैं आप लोग को बताता हूँ एक लाग का जो है एक सालवाद आपको interest कितना मिलेगा एक लाग मैं यहाँ पर लगाता हूँ हो जाएगा यह एक लाग रुपए आपको मिलेगा साथ में आपका जो ब्याज है 6,055 रुपए आपको मिलेगा और यह एक लाग रुपए है जो इसको आप लोग और ज़्यादा जमा करेंगे जैसे 2,3,4,5,5 लाग तो उससे कोया है कि अगर आप लोग 2,0,000 जमा करेंगे तो यह जो आप लोग का लवक 13,000 रुपए आप लोग को इंटरस्ट एक सालवाद मिलेगा अब यह जो है आप लोग साल वड़ा देंगे आप लोग 2 साल के लिए आप लोग FD करवातें 3 साल के लिए करवातें उतना जाधा आप लोग को इंटरस्ट मिलेगा अब दोस्ते यहाफे मैं आप लोग को यह बता देता हूँ इसमें आप लोग का नुकसान क्या होगा तो इसमें आप लोग को नुकसान थोड़ा सा होगा इसमें क्या है कि आप लोग का जो तै हुआ है interest rate उतना interest rate आप लोग का multiply हो जागा जैसे आपने मान लीजे दो साल के लिए FDA करवाया और आप एक साल वाद क्लोवा रहे हैं और आपने एक लाग जमा किया था तो मैं आप लोग को बता दे लेकिन आपे आप लोग को जो एक परसेंट का लोस देती है Chic आप लोग समय सीमा से पहले आप लोग अपना magnific ठोड़वा लेते हैं तो आईोड़ आप लोग को पता चल चोगा होगा कि वैपडि क्या होता है और इसके क्या ऐसे ओपर Siya होता है आई हो आप लोगो जानकारी मिल चोके होगी जानकारी पसंद्स ल沒事 कीजे लाइक और इसे हैं और वीडिवो को देखने के लिए कर लीजेए चैनलszy सब्सक्राइब क्ला